Hello guys, welcome back to my channel. इसमें बात करेंगे हम NIFTY 50 PREDICTION FOR TOMORROW। आज था हमारा एक्सपायरी एंड एक्सपायरी में हमारा मार्केट 99 पॉइंट ऊपर जाके क्लोज हुआ है। आपको दिखा देता हूं मैं, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा हमारा मार्केट क्लोज हुआ है 19,500 पे। एंड अगर आप कल का मेरा थंबनेल भी देखेंगे वीडियो का, तो उसमें भी मैंने बोला था कि एक्सपायरी के दिन सी साइड में आपका बड़ा पैसा बनेगा। एंड हमारा मार्केट ओवरऑल आज बुलिश था। मैंने आपको बार-बार टेलीग्राम पर बताया कि जब तक हम 19,440 के नीचे नहीं जाते हैं तब तक हमारा मार्केट का सिनेरियो बुलिश है। बाय the way मैं बताना चाहूँगा, अपना टेलीग्राम ग्रुप है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जिधर मैं आपको ट्रेड्स प्रोवाइड करता हूँ, चार्ट प्रोवाइड करता हूँ, बताता हूँ कि कब आपको ट्रेड लेना है कब नहीं लेना है। मेरे जो प्राइम मेंबर्स हैं उनके प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट उधर रहते हैं, जो भी वो पैसा बनाते हैं वो मैं उधर आपको क्लियर कट डाल के देता हूं ताकि आपको समझ में आए कि जो मैं बता रहा हूं वो कुछ लॉजिक रखता है, कुछ सेंस रखता है। तो अब बात करेंगे जल्दी से मार्केट में आज क्या हुआ एंड मार्केट में कल क्या हो सकता है, कि कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं जहां पर आपको ट्रेड मिलेगी। देखिए, मैंने आपको कल भी बताया था कि 19,400 एक इंपॉर्टेंट लेवल है जहां से मार्केट यहां घूमा था कल के दिन। आज हमने क्या देखा, आज हमने देखा छोटा सा गैप डाउन, लगभग 12 पॉइंट 10 पॉइंट के आसपास का गैप डाउन हुआ हमारा मार्केट। वो आप फ्लैट मान के चलो कि आज हम फ्लैट ओपनिंग दिए। हमने पहली ट्रेड अपने मेंबर्स को दी थी 19,400 के ऊपर। एंड अगर आप नोटिस करेंगे तो पहले 10-15 मिनट के अंदर ही हमारा पहला ट्रेड सक्सेसफुल हो गया। एंड ये पहली बार नहीं है, मोस्ट ऑफ the time हम ऐसा ही करते हैं। हमारा जो पहला ट्रेड होता है वो पहले 10 मिनट के अंदर बन जाता है। अगर आपको ट्रस्ट नहीं है तो आप मेरे टेलीग्राम पर जाओ एंड 2 दिन उधर देखो क्या मॉर्निंग में 10-15 मिनट के बाद मैं स्क्रीनशॉट डाल रहा हूँ प्रॉफिट्स के अपने मेंबर्स के या नहीं डाल रहा हूँ। साथ में मैं ट्रेड भी बताता हूँ कि मैंने क्या ट्रेड दिया था। तो 19,400 के ऊपर हमारा ट्रेड था, यहाँ पर कहीं हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ और उसके बाद हमने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 22 पॉइंट इसमें लिए। एंड मेंबर्स ने इसमें 500, 600, 800, 1200 इस टाइप का प्रॉफिट बनाया। किसी ने एक लॉट पर किया तो किसी ने दो लॉट पर किया। उसके बाद हमने यहाँ पर शार्प रिवर्सल देखा, मार्केट नीचे आया, हमारा तो ट्रेड एग्जिट हो गया। Then हमने जो सेकंड ट्रेड दिया वो दिया 19,420 के ऊपर अपने मेंबर्स को दिया एंड 19,430 के ऊपर मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पर दिया। बाय the way मैं टेलीग्राम पर भी ट्रेड्स प्रोवाइड करता हूं, ऐसा नहीं है कि मैं मेंबर्स को ट्रेड देता हूं। टेलीग्राम के ऊपर भी आपको रोजाना 1 से 2 ट्रेड, मिनिमम 2 ट्रेड तो आपको उधर भी मिल जाती हैं। बट वही है कि अगर आप टेलीग्राम पर रहेंगे तो आपको उतना ट्रस्ट नहीं होगा। अगर आप मेरे से कनेक्टेड रहेंगे तो मेरे से आप कभी भी कुछ भी पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर आपको ऑन the spot करके देता हूं अगर आप मेरे प्राइम मेंबर हैं तो। तो सेकंड ट्रेड हमारा बना था कहीं यहाँ पर। उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये पूरा टारगेट हमने अचीव किया और ये टारगेट हमारा कहाँ तक था, 19,460 के आसपास तक था। जबकि मैंने ये तक बोला था कि यहाँ पर आपने टारगेट बना लिया, मार्केट हमारा 19,440 के लेवल को रीटेस्ट किया, तो बहुत सारे लोग मुझे पता है यहाँ पर एग्जिट कर दिए होंगे। Then मैंने वापस से बोला कि आप 19,450 के ऊपर स्विंग के साथ एंट्री कर लो, यानी कि जैसे ही 19,450 निकले आप एंट्री कर लो। अगर आप ये कैंडल को नोटिस करेंगे यहाँ पर आपको नीचे से अच्छा खासा बाइंग और नीचे से रिजेक्शन देखने को मिला। Then next candle में ही आपको 15 पॉइंट यहाँ पर मिल गए। अगर आपने लिया होता ट्रेड तो आपका पैसा उसमें बनता। देखिए कभी ट्रेड बड़े बनते हैं, कभी ट्रेड छोटे बनते हैं, बट इंपॉर्टेंट है आपके ट्रेड बनने चाहिए, आप लॉस में नहीं जाना चाहिए। तो पहली ट्रेड हमने यहाँ बनाई, दूसरी ट्रेड हमने यहाँ बनाई, तीसरी ट्रेड हमने यहाँ पर बनाई। उसके बाद हमारा मार्केट हो गया रेंज बाउंड। मैंने आपको यहाँ पर लेवल्स क्लियर कट बता दिए थे, 19,470, 19,440, ये एक इंपॉर्टेंट रेंज है जिसमें हमारा मार्केट घूमा। मैंने आपको क्लियरली बोला था कि हमारा व्यू बुलिश है, हम बुलिश ही ट्रेड प्लान करेंगे जब तक हम ये जो रेंज है यहाँ पर जो पहली बार बाइंग आई थी, अगर हम इसके नीचे नहीं निकल जाते हैं तब तक तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको बाइंग मिली, then again वापस से हमको यहाँ बाइंग मिली और अच्छा टारगेट दिया, then वापस से हमको यहाँ अच्छी बाइंग देखने को मिली। लेकिन मुझे पता है कि ऐसे में बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं, जिनके लिए मैंने क्लियर कट बताया था अगर हम 19,470 के ऊपर निकलते हैं तो आपको कॉल में जाना है। अब यहाँ पर एक गेम हुआ 3 बजे के आसपास, यहाँ पर किया गया ट्रैप, इस कैंडल में ट्रैपिंग देखने को मिली। मैंने ये क्लियर कट बताया कि यहाँ पर ट्रैप है। देखिए अगर कोई स्विंग के साथ जा रहा है ना तो उसको ना एकदम से अपने स्टॉप लॉस को बहुत ही सटीक रखना पड़ेगा। मैं एक मिनट के चार्ट पे आगे बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर हुआ क्या था। यहाँ पर आप देखिए मार्केट था 90,460 के आसपास, जैसे ही हम ऊपर निकले कहाँ तक गया, ये गया लगभग 90 के आसपास, यानी कि हमारा टारगेट 70 से चालू होता है 90 तक गए। तो ऐसे में आपको निकलना कब है, जब मार्केट भागता हुआ जा रहा है। अगर आपने एंट्री कर ली है तो एंट्री बना के रखो, जैसे ही एक रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो जाए या फिर जो पुराना ग्रीन कैंडल है उसके नीचे कैंडल क्लोजिंग कर दे, उसके नीचे कैंडल आ जाए, तो फिर आपको वहाँ से एग्जिट ले लेना है। क्योंकि जब भी बड़ा ऐसा मूव आता है तो शार्प डाउन साइड भी देखने को मिलती है। ये चीज़ आप नोटिस करना, जब भी बड़ा मूव आएगा ऐसे आएगा, then अपना धीरे धीरे मार्केट वापस जाएगा। तो यहाँ पर मार्केट ऊपर गया, लोग एंट्री किए होंगे, मार्केट नीचे आया, लोगों का स्टॉप लॉस हिट किया, then market धीरे धीरे अपना ऊपर चला गया। तो जिसको आराम से जाना था वो यहाँ पर जाता, इस वाली रेंज पे देखो मार्केट गया, देखो मार्केट ऊपर गया, मार्केट नीचे आया, मार्केट ऊपर गया, then market यहाँ सपोर्ट लिया। ये लेवल 19,470 का लेवल है जहाँ पर मार्केट वापस आया एंड then अपना धीरे धीरे मार्केट ऊपर मूव कर दिया। मैंने मॉर्निंग टाइम में ही आपको बताया था कि हमारा जो अपसाइड के टारगेट रहेंगे वो रहेंगे 90,490 के आसपास के, क्योंकि मुझे पता था कि 90,490 और 500 ये एक आपका रेजिस्टेंस लेवल बन सकता है। प्लस कल भी मैंने आपको फिफ्थ रिट्रेसमेंट बना के दिखाया था, जिसमें मैंने आपको क्लियर कट बोला था कि हमारा मार्केट यहाँ क्यों रुक सकता है। अभी मैं वो बना के दिखाऊंगा आपको, तब आपको वो चीज़ समझ में आएगी। तो हमारे मार्केट ने आज हाई लगाया लगभग 510 का, रिजेक्शन लिया। आप 500 का मान के चलिए कि 500 के लेवल से मार्केट को रिजेक्शन मिला और हमने वहीं कहीं क्लोज कर दिया है। क्लोजिंग बहुत ही शानदार हुई है। अगर आप डेली चार्ट पे जाके देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्लोजिंग क्यों शानदार हुई है। कल हमने बनाया था एक इनसाइड कैंडल, आप यहाँ पर नोटिस करिए तब आपको समझ में आएगा। तो इनसाइड कैंडल का लो और हाई इंपॉर्टेंट होता है, इसीलिए कल मैंने आपको 19,400 के लेवल दिए थे कि अगर वो निकलेंगे then आपको ट्रेड बनाना है। तो ओवरऑल हम बुलिश थे मार्केट को लेके एंड वैसा ही हमने मार्केट में आज के दिन देखा। तो अभी हम पहुंच चुके हैं 19,500 के लेवल पर। अब जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूं कि अभी हम कहां पर हैं और मार्केट अब क्या कर सकता है। देखिए जो मोमेंटम है वो वापस से बुलिश ही है, अभी भी हम निगेटिव नहीं हैं। मैंने आपको पहले ही बोला था कि निगेटिव हम नहीं हो सकते फिलहाल। तो अगर आप नोटिस करेंगे तो ऐसा कुछ चैनल मैं आपको डेली बनाते हुए दे रहा हूं एंड अभी भी हम इस चैनल के अंदर ही हैं। कल भी मैंने बोला था कि अगर आज के दिन आएंगे तो ये चैनल बड़ा हो जाएगा। अब कल के दिन की बात करें तो 520-30 के ऊपर ये चैनल का ब्रेकआउट है। तो अगर कल हम इसके ऊपर क्लोजिंग कर देते हैं तो फिर हम मान लेंगे कि ये चैनल का ब्रेकआउट हो चुका है। तो पहली चीज़ तो ये जो आपको समझनी है। अब दूसरी चीज़ जल्दी से आपको दिखाता हूँ मैं। तो ये लगा दिया अपन ने फिब रिट्रेसमेंट और ये मैं आपको रोजाना दिखाता हुआ आ रहा हूँ। ये हमने कब लगाया है, ये हमने लगाया है, इसका जो हाई था एंड यहाँ का जो लो था वहाँ से अगर हम लेते हुए देखते हैं तो हमने टारगेट आपको क्या बताए थे। कुछ टाइम पहले ही मैंने आपसे डिस्कशन किया था इसके बारे में, तो थोड़ा सा स्क्रीनशॉट लेके डिटेल में बताता हूँ। हमने बोला था आपको कि जब हम इस रेंज में थे तब मैंने आपको बोला था कि हमको एटलीस्ट यहाँ तक तो जाना चाहिए। ये लेवल थे 19,500 के, ठीक है। यहाँ पर आप अगर नोटिस करेंगे तो जब हम यहाँ पर आए थे तो अच्छा खासा हम यहाँ से ऊपर गए, then यहाँ हमने अच्छा सा सपोर्ट लिया एंड then उसके बाद हमने ऊपर चलना चालू किया। अब हम पहुँच चुके हैं इस लेवल पर। तो अगर हम 19,500 के ऊपर टिक जाते हैं कल के दिन या फिर परसों के दिन, तो आपका जो नेक्स्ट टारगेट है 19,650 का टारगेट निकल के आता है, जो हमें अचीव हम कर सकते हैं। अगर नहीं तो हमको इधर से ही हो सकता है कि हम रिजेक्शन ले लें और नीचे की तरफ आ जाएं। बट अभी सिनेरियो पॉजिटिव है तो हमें लगता है कि 650 के लेवल भी आ जाएंगे। ये अपना फेवरेट रिट्रेसमेंट जो हम बात कर रहे थे, हमने वो टारगेट अपना अचीव कर लिया है, आपको देखने को मिल रहा है। अब हम बात करेंगे कल के बारे में कि कल हमारा क्या हो सकता है। कल वैसे भी अपना फ्राइडे है तो आराम से ट्रेड करना, लास्ट दिन है, जल्दबाजी में लॉसेज लेके मत चले जाना। आज अगर किसी के लॉसेज हुए हैं तो भाई आपको बोलूँगा टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, आपको बहुत फ़ायदे बनेंगे, इस बात की गारंटी है।
तो वापस आगे भैया अपन पाँच मिनट के चार्ट पे, क्योंकि ट्रेडिंग करना है तो आपके लिए पाँच मिनट का चार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप पिछले दो तीन दिन की बात करोगे तो हम रेंज बाउंड थे, आज हमने वो रेंज को ब्रेकआउट कर दिया है। अगर कल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि फोर थर्टी के आसपास परसों हम गए थे, then उसके बाद हमने कल भी वो टेस्टिंग की और आज हमने उसको ब्रेकआउट दिया। ये जो आप रेक्टेंगल फॉर्मेशन देख रहे हैं ये हमारे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है पिछले कुछ दिनों के। तो इनके बेसिस पर अगर हम बात करें तो हमको यहाँ पर रेजिस्टेंस देखने को मिला है, ये लेवल है 19,470 का लेवल, ठीक है, जिसको हमने ब्रेकआउट कर दिया। अभी हम टिके हुए हैं nineteen thousand four, nineteen thousand five hundred, ठीक है। तो अगर हम 19,470 के नीचे आते हैं तो आपके जो टारगेट होंगे वो होंगे 440, 450 के टारगेट, ठीक है, क्योंकि 50 एक राउंड लेवल है तो वहाँ पर भी मार्केट रुक सकता है। तो आप अगर 70 के नीचे निकलते हैं तो ये रेंज आपकी है पुट में, जहाँ पर आपको अपनी ट्रेड बनानी है। अगर हम इसके नीचे भी निकल जाते हैं तो फिर आपका जो नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा वो बनेगा 19,390 से लेके 400 के बीच में, जो नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा डाउन साइड में, ठीक है। तो अगर हम 440 निकालते हैं, ये वाला लेवल निकालते हैं जहाँ पर बहुत आज सपोर्ट देखा हमने, तो हम वापस से 400 पर आएंगे और 400 अगर निकालेंगे तो हम वापस 340 आएंगे। और ये हमारा अल्टीमेट सपोर्ट लेवल है। अगर हम इसको निकालेंगे तो बड़ा पैनिक क्रिएट होगा, तब तक कोई पैनिक नहीं है, इस बात को मान के चलो। ऊपर की बात करें तो 19,500 के ऊपर अगर हम 5 मिनट मॉर्निंग में रुक जाते हैं तो आपको कॉल में ही जाना है, पुट में नहीं जाना है। एंड 470 से लेके 500 इसके बीच में आपको नो ट्रेड जोन, ठीक है, यहाँ पर आपको कोई ट्रेड ही नहीं लेना है, क्योंकि आपको डिसाइड करना है, मार्केट को डिसाइड करना है कि वो किस तरफ जाना चाह रहा है। जल्दबाजी में ट्रेड मत लिया करो, आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, क्योंकि जल्दबाजी में जब ट्रेड लेते हो तो आपको लॉसेज होते हैं। एंड इसी पर हम काम करते हैं कि आप ओवर ट्रेडिंग ना करें, आपका जो मेंटली हेल्थ है वो कैसे अच्छी रह सकती है, आपको दिन में कितने ट्रेड लेने चाहिए, कितने प्रॉफिट या कितने लॉस पर आपको मार्केट से एग्जिट हो जाना चाहिए, सबके ऊपर मैं आपको सिखाता हूं। तो जल्दी से अपना टेलीग्राम ज्वाइन करो और then prime membership join करो। तो वापस से एक बार बता दूं आप लोग को कि अपसाइड लेवल 19,500 के ऊपर अगर हम टिकते हैं तो आपको कॉल में जाना है। 19,470 अगर निकलता है तो 19,440, ये निकलता है तो 19,400 से 390, ये लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं कल के दिन भी। मुझे लगता नहीं है कि कल कुछ बड़ा पैनिक है एज सच मार्केट में भी, तो कल भी हम हो सकता है पॉजिटिव या गैप अप या फिर फ्लैट ओपनिंग दें, क्योंकि आज का दिन बहुत ही अच्छा गया, आज पूरा दिन अच्छा गया, मार्केट ऊपर गया, मार्केट रेंज बाउंड रहा, मार्केट वापस से ऊपर गया, एंड इसको हम कल कंटिन्यू कर सकते हैं। सो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा और कुछ भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम को ज्वाइन करें, because यहाँ से आपके प्रॉफिट्स बनेंगे फॉर श्योर, आपको बहुत लर्निंग मिलेगी, ये भी मैं गारंटी देता हूँ। कमेंट सेक्शन में अगर कुछ पूछना चाहते हो तो पूछ लो, मैं उसका आंसर आप लोगों को कर दूंगा।
बहुत ही जल्दी। So thank you so much, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।